चरंसी चिंग चन्नी चन्नी याने की पूर्व मुख्यमंत्री पंजाब के उन्होंने कल जम्मू में जो हमला हुआ था उस हमले को लेकर एक विवादित बयान दिया है जिसके बाद वो गिर गए है उनका कहना है कि चुनाव से पहले जो जम्मू में आतंकी हमला हुआ है वो स्टंट है वो चुनावी स्टंट है और ठीक चुनाव से पहले किया गया है यहां पर जो सेना के जवान शहादत जिन्होंने दिये जो इनकी शहादत हुई है उसको उन्होंने पूरी तरह से चुनाव से जोड़ा है तो ऐसे में बड़ा सवाल उटता है कि आखिरकार पर ठीक चुनाव के दरान उसे जोड़ कर क्यों दिखा रहे हैं कि कि यह स्टंट बाजी हो रही है हमले नहीं हो रहे हैं पिछली वार भी जब अलेक्शन आते हैं तो ऐसे स्टंट खिले जाते हैं और बीजेपी को जिनाने का जिताने का संदान त्यार किया जाता है यह ति हैं यह बीजेपी को जिताने का एक स्कंट होता है इसमें सचाई नहीं होती लोग मरवाने और लोगों के लाशों पर खेलना यह बीजेपी को आता है अब बड़ी बात है कि देखिए कि पूर्व मुख्य मंत्रिय पंजाब के नेता है वो किस तरह के बयान दे रहे हैं जहां पर जवानों की उपर 30 राउंड गूरिया चलाए गई पुंच में शहादत हो गई घायल हो गए हमारा जवान लेकिन वो इससे जोड़ रहे हैं किस कि आप पास्ट में देखते हैं खत्तर की लड़ाई 65 की लड़ाई क्या यह भी जो लड़ाई हुई थी यह भी क्या सारे स्टंट थे यह वो लोग हैं कॉंग्रेस के और इनके सहियोगी दल जो पार्लेमेंट पे अटाक करने वाले अफजल गुरू को भी रात को धाई बज़े अधालत खुलवा कर उनकी फांसी की सजा माव कराने के लिए प्रयास रते हैं कॉंग्रेस के लोग वो हैं जो टुकड़े टुकड़े गैंग जो भारत का नमों निशान मुटा देना चाहती है उनको भी अपने राजनीतिक दल में शामिल करवाते हैं और पाड़ी की टिकट देते हैं कॉंग्रेस ने जो देश का साथ अन्याय किया है वो देश कभी देश सवाल पूछता है कि कॉंग्रेस की कौन सी मजबूरी थी कि इन वुदेशी ताक्तों के आगे घुटने टेकने जुरूरी था ये है गांधी परिवार का स्ली चेरा ये कोई नई बात नहीं है कॉंग्रेस के खून के अंदर ये घटिया पंती है कॉंग्रेस के खून के अंदर आर्मी के प्रती एर फोर्स के प्रती या हमारे सैनकों के प्रती ऐसी भावना है ये गंधी राय निती से बाज नहीं आ सकत कैई कि अब कौंग्रेस के सासाथ उनके जो गडबंधन के साथ ही है वो भी इसी सुर्में गा रहे हैं । पर याद अब आथ के नेता वो भी कहते हैं कि फुल्वामन का इटाक या बाकी आतंक की हमले हो उसको भी वो स्केन्ड वता रहे है कौंग्रेस की तरह तो आपने देखा किस तरह से जो पुंश में आतिंग की हमला हुआ हमारे जवान शहीद हुए शहादत को कही ना कही बंदाम करने की कोशिश हुई और यह सिलसिला चलते चलते महाराश्ट तक पहुँच और महाराश्ट में कॉंग्रस के नेता विजय वेट्टीवार उन्होंने हेमंद करकर जो मुंबई हमला हुआ था हेमंद करकर के शहादत परी सवाल सवाल उठा रहे हैं, सुनिए अब उज्वल निकम जो बीजेपी के कैंडिडेट हैं, उन्होंने जो मुंबई हमला हुआ था कसाफ को से लेकर तमाम जो आतंक की थे उनको फौसी तक पहुचाने का काम किया था कसाफ को, अब उन पर हमला करने के लिए विजय वेट्टीवार यहां तक पहुँच गए कि उन्होंने शहादत को यह बंदाम करने से नहीं पीचे हटे और यही वज़ा है कि बीजेपी हमलावार है और बीजेपी इस पुरे मामले को लेकर विजय वेट्टीवार के खिलाफ चुनाव आयोग में शिकायत करने की बात कर रही है। पुस्तका विमोचन करने के लिए स्वेम दिगविजे सिंग गहते बड़ी उनकी चीछा लिदर हुई थी उसके बाद बात कहना ही बंद कर दिये साध उन्हीं दिगविजे सिंग से प्रेड़ना लेकर के बटटीवार जी बकवास कर रहे हैं। उनके खिलाफ एफाईया रेजिस्टर करोंगा और ऐसे व्यक्ति को महाराश्टर के अंदर किसी को गुमने नहीं देना चाहिए। महाराश्टर के अंदर राध इतिका बहुत डाउनफॉल हुआ है पर डाउनफॉल का लोएस्ट पाइंट विजे वट्टीवार का इस्टेटमेंट है। तो जहां उजवल निकम को लेकर विजे वट्टीवार ने इतना बड़ा बयान दिया तो उजवल निकम भी पीछे रहने वाले नहीं थे। उन्होंने पलटवार किया और उन्होंने साफ कहा कि कोट के अंदर खुद कशाब ने खड़े ओकर इस बात को माना था कि उसने ही हेमंद करकरे को गोली मारी थी। कशाब को लेकर कॉंगरेस के वड़ेटिवार आपके वौपर आरोप लगा रहे कि आपने कॉंगरेस के साथ गद्डारी की आपने जोटा बयान दिया कि कसाब ने विर्यानी कहाई थी। क्या कहना है देखिए यह तो मैंने नहीं कहा मैंने क्या कहा कि कसाब ने मटन बिर्यानी की मांग की है आप लोगों नहीं चला है टीवी पे किसने चला है आप नहीं तो चला है जाके कसाब से पूछ लो किसने चला है अभी तो कसाब नहीं है ना लेकिन आप कुछ भी अच्छा कसाब ने मटन बीर्यानी दी क्या नहीं दी इससे आपको क्या फर्क पड़ता है लेकिन आपको इसलिए फर्क गिर रहा है क्योंकि जैसे ही मैंने मेरी उम्मिद्वारी जाहिर हो गई उस वक्त आपको भाजरपर के खिलाब कुछ कहना था बोलना था इसलिए आप क्याल में रखती है कि ताली एक आथ से नहीं दो हाथ से बसती है अगर कसाब ने मटन बीर्यानी कि मांग नहीं कि इसके बारे में आप साबित कर दो क्या है उन्होंने दूसरा और यह का रखाया कि हेमिंद करकर हैं साब को जो गोली लगे थी वो आतंक क्योंकि यह बंदू लेकिन आप चुनाम में देन में उत्रे इसले जुट बोर रहे हैं ऐसा उनका कहना किसका किताब मैंने किताब कभी लिखी नहीं है मैंने तो किताब नहीं लिखिये लेकिन देखिया विपक्षम में हल्चल मच किया है उनके तंबू में घबराठ हो गई है क्योंकि जैसे मेरी उमिद्वारी जाहिर हो गई तो विपक्षम ने अनाप साप यह आरूप कर रहे हैं चुरू कर दिया